महराष्ट में सियासी उठा पठक के वीच भाजपा नेता दिवेंद्र फड़नवीस ने बड़ा एलान किया है महराष्ट के अगले मुख्यमंत्री एकनात शिंदे होंगे दोनों नेता राजपाल कोश्यारी से मिल चुके हैं जहां उन्होंने सरकार बनाने का दावा पेश किया है जानकारी के मुताबिक शपत ग्रहन आज शाम साड़े साथ बजे राजभवन में आयोजित किया जाएगा एकनात शिंदे का नाम महराश के मुख्यमंत्री के रूप में घोसित के जाने के बाद शिंदे गुट के विधायकों और कारिकरताओं में काफी जश्न का महौल है यानि कि जिस तरह से अब पूरी महराश की राजनीती ने करवट ली है और महराश के जो नए सियम होंगे वो एकनात शिंदे होंगे कई घटना है आप लोगों ने देखिये कि अपोजिशन में से रूलिंग की तरफ लोग जाते हैं लेकिन हम लोग रूलिंग में थे, रूलिंग पार्टी में थे, सुक्ता पक्ष में थे मैं भी नगर विकास मंत्री मेरे साथ कई मंत्री ही हूँ और कई विदायग जो 50 संक्या में है ये सब 50 लोगों ने एक वैचारी घुमी का लेकर इस राज़्य के हिद की बात, इस राज़्य के विकास की बात और जो उनके चुनाव क्षेत्र में दिन प्रति दिन जो समस्य खड़ी हो रही है, कर चुनाव में जितने कम जितना मुश्किल हो जाएगा, ये ध्यान में रखते हुए जो महाविकास अगाडी सरकार में जो अन्य पक्ष है, मैं किसी के उगराज टिपन ही नहीं करूँदा, लेकिन अन्य पक्षों के मात्यम से उनके चुनाव शेत्र में जो कटिना ही पहिदा हो रही है, उनको जो प्राबले खड़ी हो रहे हैं, और भविश्य में उनका जो मतदादा है, जोनों ने उनको चु कोशिश की, कि इसमें कर्रेक्शन हो जाए, जो हम लोग पहले अलायंस में चुनाव लड़े थे, शुचिना और भात्य जन्ता पार्टी, ये नैचरल अलायंस है, तो नैचरल अलायंस के खिलाब होकर हम लोगर के महाविता सागड़ी तो अब कुछ कर्रेक्शन हो जाए, जाएगा, आप दोनों विचार जारावाली पार्टी जो है, इस राज्य गुर्वास हो रहे, लेकिन हम लोग ने कोशिश की, महीने भी कोशिश की, लेकिन हमें सभुलता नहीं मिली गुर्वा कैसे नहीं, और इसने ये जो कडम उठाया है, ये किसी को मंत्री या किसी, क्य ये ऐसा नहीं हुआ है, ये किरने जो है, एक आइडॉलाजी की बात है, ये बाला साथ ठाक्रेजी की हिंदूतों की बात है, और इस राज्य के विकास की बात है, इसे हम अजेंडा ये आगे लेके जा रहे थे, और आज मैं धन्यवाद दूना, देवेंदर जी नहीं अभी कि हम लोग बाला साथ ठाक्रेजी की शिवसेनिक को समर्तन दे रहे हैं, ये उनके दिल का बढ़पन है, ऐसा कभी कोई करता नहीं, जिसके पास 120 विदायक है, जिसके पास 120 विदायक होने के बावजूद, ऐसा कोई ग्राम पन जाए तो नगर से उनका पद्वी नहीं जोता है, ये तो मक्यमंत्रिक बढ़ है, और ये आज उदोने चिवसेना प्रमोग गाला साथ ठाक्रेजी के सहिनिक को एक सपोर्ट किया है, इसलिए मैं अधर्निया पन्तुप्रदान नरेंतर जी मोधी साह को धन्यवार देता हूँ, उनका अभार मांता हूँ, वैसे ही मैं ग्र उनका भी धन्यवार और खास करके मैं देवेंदर जी को धन्यवार देना चाहता हूँ, क्योंकि वो खुद भी इस पत को राप्त कर सकते थे, लेकिन उनकोंने कहा है, मैं भले मंत्रिमंटन नहीं लेकिन मैं इस राज्य के रिकास के लिए सरकार के साथ हूँ, ऐसा जो इस राज्य बनी बलकि ठेश में आईसे मिशाल, एक मिशाल होगी, और आज के लमाने में ऐसा करना, मुझे नहीं लगता, ऐसा भी कर सकता है, और इसलिए मैं उनको धन्यवार देता हूं, क्योंकि सभी सभी सहयोगी जो है, उनको भी धन्यवार देता हूं, इतना ही मैं हम स जो विश्वास भावतिय जंता पाटी ने हुमारे 50 विदायक उनके ओपर जताया है। भावतिय जंता कुछ स्वेहल देजह जिताया है उसको거를 दूति सब्सक्रालोग कोशिच करेंगे और और जो 40 और 10-50 विदायक जो है, उनके बलगुते पर यहां तक लड़ाई जड़ी है, एक मैचारिक लड़ाई है, और उनको भी मैं धन्याद दूंगा कि एक तरफ पुरी सत्ता है, एक तरफ पुरी सरकार है, एक तरफ बड़े-बड़े नीता है, मैं तो उनके सामने एक छो बोड़ूंगा नहीं, उसके खरोच भी नहीं मैं आने दूंगा, और उनको पहले जो अनुगो आयराई पिछले 5.5 साल में, उसकी पुरारती नहीं होगी, इसकी भी मैं पूरी तरफ खबरदारी दूंगा, इतरह इमें कहूंगा।